तो चलिए आज एकदम इस वाले एरिया का थोड़ा सा मेक ओवर करेंगे बहुत जादा कुछ नहीं चेंज करने वाले हैं बस इसका पेंट चेंज करेंगे क्योंकि पेंट मुझे उस टाइम से यह अच्छा नहीं लग रहा था जो मुझे चाहिए था न उस कलर का नहीं हो पा बिल्कुल पुराना सब बहुत दिन से एक पेंट पड़ा हुए वाइट कर लगा ठीक है तो इसको मैं कर लूंगे यह वाल ही पेंट आपको इसा भी पेंट ले सकते हैं तो चलिए पहले इसको ब्लाक वाले एरिया पे पूरा कंप्रीटली वाइट करेंगे फिर हमें जो भ ठीक हो रहा हुए था बहुत ताइम लगए था क्योंकि इसमें डिजाइन बना हुआ तो उसमें उसके जलते नहीं हो पा रहा था तो कैने पहले सो चलते हैं कि बिल्ग हैं जब चल्सक्राइब डिजाइन में कैसे में रूलर चलाउंगे लेकि जब पहले अच्छे से मैं दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में बहुत अच्छा सा ये आर्श बनाया था मैंने साइट साइट में इसकी डिजाइन बनाया था चलिए पूरा वाइट कर लिया है तो यहां पे मैं डार्क ऑलिव ग्रीन ले रही हूं तो बॉर्डर को मैं अलिव ग्रीन कलर कर रखूंग मैं इसको छोड़ दिया अब चलिए सारे चीज को मैं यहां से हटा दूंगी और फिर मैंने इसको तो पूरा पेंट कर लिया डाक से और यहां पर मैंने दो शेड लगा के देख लिये हैं वाल पे ही कि मुझे कौन सा चाहिए तो मैंना यहां से यह जो ग्रीन है लाइट ग् जाए काम करना बहुत ज़दा पेंट नीचे की तरफ नहीं गिरते हैं वो जो बढ़ा वला रोलर रोलर होता ना बहुत टाइं टेकिन लगता है वो बुझे कि बाद में बहुत सफाई करनी पर जाती नीचे पूरा पेंट गिरता है तो इसके मैं छोटा ही वाला यूस कर ल इसको मैं लगा रही हूँ मेरे पास जो शेफ मेंने एक्जगन वड़ी यूस की थी वही मैं यह पर याय यूस ठीक है तो चलिए इन सबको लगा लेते हैं पहले अच्छे से तो इस तरह से मैं पूरे पर अपनी शेफ लगा दूंगी तो यह थोड़ा सा ना बहुत गुसा पूरा जाड़ी ते एक पूरा बोचाल को सुआाल जालएतों और मेरे जितने बी बटले कि पूली लगी अविलिएढोंों धर्लीतिकोरीड में अभी टयो हाई तो में डिस्क्रिपशन में लिंक दे दोगी थीक है तो मेरे कृफ़ी वाला जो आता है न उससे मैंने पोरा अं इस तरह से मेरा ये एरिया पूरा कम्प्लीट हो गया है ठीक है तो चलिए अभी मैं आपको पूरा वीडियो दिखाती हूँ यहाँ पे का और फिर थोड़े से और मुझे एक जगा पे और पेंट करना है तो वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगे तो वीडियो में बने रहीएगा इसी के जो साइड इसी रूमें यहाँ पे मैंने एक और आर्च पेंट किया वा था इसी का लगा ये भी गंदा हो गया है तो चलिए इसको भी ना मैं बहुत ही लाइट ओलिव ग्रीन यहाँ पे मैं ले रही हूँ ठीक है उन दोनों से भी लाइट है आप देखें कितना ला आपको मार्क कर लेना है उसके बाद आपको रोलर का यूज करना है तो इस तरह से रोलर का यूज करने से बहुत एजी हो जाता है किसी छोटी जगह पे अगर आपको पेंट करना है तो बहुत एजली आप पेंट कर सकते हैं तो इस तरह से चलिए पूरे को पेंट कर लेते ह और अच्छा हाँ ये आज आपको कैसे बनाना है वो वीडियो आल्रेडी मैंने अपलोड किया हुआ है कि कैसे आपको माक करना है और आज बनाना और कभी भी ना साइड में आप रोलर का यूज नहीं करिए पहले एक आप लाइन बना लेजे ब्रश से उसके बाद आप रोलर क भी इसे करना है और मैं अब को दिखाती हूँ आपको brush लेना है और उसी से पकर रहें तो कभी भी आप वॉल पर भी paint कर को साइड वाला paint मतलब आपको हमेशा brush से कर लेना है तो उससे आपका निट लूड खाएगा और मतलब тан eg not contemporary बाहर के साइड निकले remember तो इस तरह से आपको brush से इसको अच्छे से बराबर करके paint करता है तो ये वीडियो ना मैंने बहुत दिनों पहले बनाया था लेकिन अभी कुछ वजह से मैं अपलोड नहीं कर पा रही थी से मैंने आप लोगों को पहले बोला मैं लिंक दे दूंगे आप देख लिए कर वह भी बहुत प्यारा लगता था तो बात करते करते इधर का complete हो गया तो चलिए अब इसको भी मैं complete कर लेती हूँ सेम इस वाली वाल को भी मैंने complete कर दिया ऐसी तरह से तो पूरा मेरा लुक बस आज का इतना ही था मुझे बस पेंट करके आप लोगों को दिखाना था कि आप कैसे अपनी रूम का रिनोवेशन कर सकते हैं सिर्फ पेंट को जेंज करके तो इस तरह से मैंने ये ड्राइ बुशर्स यहां पर रग दिया इसको पेंट करके तो अगर वीडियो पसंद आयोगा तो जरुत मन लोगों तक पहुचाएगा कैसा लगा जरूर बताएगा और बाकी वह लाइक शेर फॉलो कमेंट सब्सक्राइब उसके बारे में कुछ भी नी बोले वह आपको जैसे अच्छा लगा लगे वह आप करके जाएगा ठीक है तो च ठीक है फिर बाई बाई